सब्सक्राइब करें Easy to way channel को और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ऐसे ही लेटेस्ट video अपडेट के लिए।
Hello friends, welcome back to my channel easy to way. आज के इस video में मैं आपको इस कपड़े पर SimpleKurti की drafting और cutting करके दिखाने वाली हूँ। यहाँ पर जो मैं कुर्ती की cutting करने वाली हूँ वो मैंने बोट नेक के अकॉर्डिंग की है, तो आप इस video को पूरा ध्यान से पूरा एंड तक देखिए, क्योंकि मैंने इस video में आपको इस कुर्ती से related छोटी छोटी टिप्स एंड ट्रिक्स बताई हुई हैं कि आप किस तरीके से इसको आसान तरीके से कट कर सकते हैं। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। कुर्ती की cutting करने से पहले हम जान लेते हैं कि कुर्ती का मेज़रमेंट क्या है। तो कुर्ती का मेज़रमेंट कुछ इस तरीके से है। फ्रेंड्स, यदि अभी तक आपको ये नहीं पता है कि कुर्ती का मेज़रमेंट कैसे लिया जाता है तो मैंने कुर्ती मेज़रमेंट पर एक सेपरेट video बनाई हुई है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे और ऊपर आई बटन में दे दूंगी, तो आप वहां से जाकर चेकआउट कर सकते हैं और उस video को देख सकते हैं कि किस तरीके से कुर्ती का मेज़रमेंट लिया जाता है। यहाँ पर जो मैंने कुर्ती की लंबाई ली हुई है, लेंथ ली हुई है, वो मैंने यहाँ पर थर्टी फोर इंच रखी है। मैं इसमें कुछ मार्जिन ऐड करूँगी सिलाई के लिए। फिर जो मेरे शोल्डर हैं वो मेरे तेरह इंच हैं, आर्म होल मेरा चौदह इंच है और चेस्ट जो है मेरा वो थर्टी सिक्स इंच है। वेस्ट मेरी थर्टी फोर इंच है, हिप्स मेरा थर्टी एट है, नेक विड्थ मेरी फोर इंच है और जो नेक लेंथ है जो मेरी वो मेरी साढ़े तीन इंच है। यहाँ मैं बोट नेक बना रही हूँ, इसलिए मैं यहाँ पर लेंथ मेरी आगे और पीछे दोनों सेम ही रहेगी। kurti cutting के लिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने पौने दो मीटर कपड़ा लिया हुआ है, क्योंकि मैं इस कुर्ती को सलवार के ऊपर तैयार करने वाली हूँ, इसलिए मैं इसको थोड़ा सा शॉर्ट बनाऊंगी। अब मैंने क्या किया, इस कपड़े को इस तरीके से मैंने फोर फोल्ड में बिछा लिया है। आपको कपड़े को इस तरीके से बिछाना है कि कपड़े की जो ग्रे लाइन होती है, मतलब कि जो कपड़ा हमें मशीन के द्वारा पहले से ही सील पैक मिलता है इस तरीके से, उसे हमें रखना हैगा ये लंबाई की साइड में, और जहाँ से दुकानदार हमें कपड़ा इस तरीके से कट करके देता है उसे हमें रखना है इस तरीके से चौड़ाई में। इस तरीके से मैंने कपड़े को फोर फोल्ड में रख लिया है। और जो कपड़े का खुला वाला भाग है, जब मतलब कि जब आप इस कपड़े को फोर फोल्ड करेंगे तो जो खुला वाला एरिया आएगा उसे आपको रखना है बाहर के साइड, और आपका ये जो बंद वाला भाग आएगा उसको रखना है आपको अपने साइड। अब हमें क्या करना है फ्रेंड्स, हमें सबसे पहले लेना है अपना हिप का चौथा भाग। मेरा जो हिप है यहाँ पर वो मेरा आ रहा है अड़तीस इंच, तो मैं अड़तीस का चौथा भाग, मतलब मेरा अड़तीस का जो चौथा भाग है वो मेरा आएगा साढ़े नौ इंच। यहाँ पर मेरा ये साढ़े नौ इंच आ रहा है, इसमें हमें दो इंच जो मार्जिन है वो ऐड करना है, तो साढ़े नौ में हम दो इंच ऐड करेंगे तो मेरा हो जाएगा ये साढ़े ग्यारह इंच। इस तरीके से मैं साढ़े ग्यारह इंच पे एक बार ऊपर और एक एक बार नीचे दोनों जगह पर मैं मार्क लगा लूँगी, ताकि मेरा जो मेज़रमेंट है वो गड़बड़ ना हो। इस तरीके से मैंने साढ़े ग्यारह इंच पे नाप लगा लिया है। अब आपको क्या करना है फ्रेंड, आपने जहाँ पर ये चौक का निशान मार्क लगाया हुआ साढ़े ग्यारह इंच, वहाँ से कपड़े की दो लेयर को उठाना है, ऊपर की दो लेयर को, और इस तरीके से उठाते हुए कपड़े को आगे खिसकाते हुए इस तरीके से इसे बिछा देना है। इस तरीके से करने से क्या होगा, आपका जो एक्स्ट्रा फैब्रिक था वो आपका बच जाएगा। इस तरीके से आपके कपड़े की बचत होगी। इस तरीके से देखिए मैंने अब इसको one two and two layer इसकी ये नीचे इस तरीके से मैंने इसको फोर फोल्ड में अब कर लिया है। इस तरीके से मैंने इस कपड़े को फोर फोल्ड में कर लिया फ्रेंड। सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो हमारा ऊपर से खुला हुआ भाग है इसको हम स्केल की हेल्प से बिल्कुल एक सा कर देंगे ताकि हमारा मेजरमेंट गड़बड़ ना हो।
तो इस तरीके से स्केल की हेल्प से मैंने इसको एक सा कर दिया है। अब हमें क्या करना है फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें लेनी है लंबाई। तो जहाँ पर हमें ये चौक का मार्क लगाया है वहाँ से हम इस तरीके से इस लंबाई को रखेंगे। तो मुझे यहाँ पर चौंतीस इंच जो लंबाई तैयार चाहिए थी, तो इस मैंने इसमें एक इंच ऐड कर कर पैंतीस इंच इसको पूरा रखा हुआ है। तो लंबाई मेरी पैंतीस इंच है। अब मैं यहाँ से जहाँ मैंने चौक का मार्क लगाया सीधे वहाँ से मैं लूँगी शोल्डर। तो शोल्डर वैसे तो मेरा मेरा साढ़े छः इंच है, लेकिन फ्रेंड्स मैंने जैसे कि आपको बताया था कि मैं यहाँ पर बोट नेक बना रही हूँ, तो बोट नेक के लिए मैं यहाँ पर हाफ इंच जो है शोल्डर को एक्स्ट्रा लूँगी, क्योंकि मुझे यहाँ पे गले की जो चौड़ाई है वो थोड़ी सी ज़्यादा चाहिए होगी। तो साढ़े छः है, इसमें मैं हाफ इंच ऐड करके मैं सात इंच पे इस तरीके से यहाँ पर एक मार्क लगा लूँगी। तो ये सात इंच पे मैंने शोल्डर का नाप लगा लिया है फ्रेंड्स। अब हमें क्या करना है, अब हमें लेना है आर्म होल, जो कि हमारा होता है मुड्ढा। तो हम चौक के निशान पे इस तरीके से स्केल को या इंची टेप को इस तरीके से सीधा रखेंगे और जहाँ हमारा सेवन इंच आ रहा है वहाँ तक हम इस लाइन को ड्रॉ कर लें। इस तरीके से मैंने यहाँ पर ये सेवन इंच पर मुड्ढे का मार्क लगा लिया है। अब हमें लगाना है चेस्ट का मार्क। तो फ्रेंड चेस्ट के लिए हमें क्या करना है, जहाँ पे हमारी ये आर्म होल खत्म होता है, मतलब यहाँ से जो सेवन इंच पे हमारा आर्म होल खत्म होता है वहाँ पर हमें इंची टेप को रखना है और चेस्ट का निशान लगाना है। तो, तो चेस्ट हमारा है फ्रेंड छत्तीस इंच, तो छत्तीस का जो चौथा भाग है वो हमारा होगा फ्रेंड्स नाइन इंच। और इस इस नाइन इंच में मुझे दो इंच मार्जिन के लिए ऐड करना है, मतलब अंदर सिलाई के लिए मुझे ऐड करना है। तो नाइन में टू इंच प्लस करते हैं फ्रेंड्स तो हमारा आ जाएगा ग्यारह इंच। इस तरीके से हम इंची टेप को जहाँ आर्म होल खत्म होगा वहाँ रखकर ग्यारह इंच पर इस तरीके से एक मार्क लगा लेंगे और फिर इस मार्क को आप स्केल की हेल्प से इस तरीके से मिला लीजिए। फिर हमें फ्रेंड्स क्या करना है, अब हमें लेनी है यहाँ पर कमर की लंबाई। तो फ्रेंड्स जनरली जो कमर की लंबाई है वो तेरह इंच या बारह इंच पर आती है। मतलब यदि किसी की हाइट कम है तो वो जो कमर की लंबाई है वो बारह इंच साढ़े बारह इंच तक पर आप बिना किसी नाप के ले सकते हैं। यदि किसी की लंबाई ज़्यादा है तो आप उसकी लंबाई तेरह से चौदह इंच के बीच में ले सकते हैं। इसको आपको नाप लेने की ज़रूरत नहीं है। फिर भी यदि आप चाहते हैं नाप लेना तो जहाँ पर हमारा चेस्ट का एरिया ख़त्म होता है, जैसे कि आप ब्लाउज से, से जानें, जहाँ पर हमारी ब्लाउज़ की लेंथ एंड होती है वो हमारी कमर की लंबाई होती है। तो इस तरीके से मेरी जो कमर की लंबाई है, जो मेरी वेस्ट लेंथ है वो थर्टीन इंच पे है, तो मैं थर्टीन इंच पे इस तरीके से एक मार्क कर लूँगी। ऐसे ही मुझे जब मैं हिप का निशान लगाऊँगी तो ऐसे ही मुझे जब मैं हिप का निशान लगाऊँगी तो मुझे हिप लेंथ चाहिए पड़ेगी। तो जहाँ पर मेरी यहाँ मैंने ये तेरह इंच पे मार्क लगा लिया है। अब यहाँ जहाँ मैंने ये तेरह इंच मार्क लगाया है फ्रेंड्स, वहाँ पर इंची टेप को हमें इस तरीके से सीधा रखना है। यहाँ पर मुझे अपने कमर की चौड़ाई लगानी है, मतलब वेस्ट विड्थ या वेस्ट राउंड कहते हैं वो लगाना है। तो वेस्ट जो मेरी वेस्ट राउंड जो मेरा है वो मेरा है thirty four inch. Thirty four का जो फोर्थ पार्ट है फ्रेंड्स, हमें जो चौथा भाग लेना है वो हमारा आता है साढ़े आठ इंच। साढ़े आठ इंच। इस साढ़े आठ इंच में फ्रेंड जैसे कि मैंने यहाँ पर दो इंच मार्जिन ऐड किया था चेस्ट में, वैसे ही मैं इसमें दो इंच मार्जिन ऐड करूँगी। तो साढ़े एट साढ़े आठ में दो इंच मिलाते हुए तो मेरा ये हो जाता है साढ़े दस इंच। तो इस तरीके से इंची टेप को मैं साढ़े दस पे रखूँगी और आप इस तरीके से स्केल से या इंची टेप की हेल्प से इस तरीके से मैं इसे निशान को लगा लूँगी। ये यहाँ पर मैंने कमर की लंबाई और ये कमर की चौड़ाई मैंने यहाँ पर लगा ली है। तो अब हमें लेनी है हिप लेंथ। तो हिप लेंथ के लिए हम क्या करेंगे फ्रेंड, जहाँ पे हमारी कुर्ती की स्लिट ओपन होती है, यानी कि जो चाक होता है वो चाक खुलते हैं, वहाँ की तक की जो लंबाई होती है, कंधे से लेके वहाँ तक की जो लंबाई होती है वो हमारी हिप लेंथ कहलाती है। तो मैं अपनी कुर्ती की जो स्लिट है वो 20 इंच पर खोलती हूँ, तो मैं यहाँ पर 20 इंच पर एक निशान लगा लूँगी। तो मैंने यहाँ ऊपर से इंची टेप को 20 इंच पर लेकर मैं इस तरीके से 20 इंच पर एक निशान लगा लूँगी। फ्रेंड्स, आप video को एंड तक देखें तभी आप अच्छे से कुर्ती की कटिंग कर पाएंगे, क्योंकि अगर आप आधी video देखकर आप इसे छोड़ देते हैं तो आपको समझ में नहीं आएगा मेज़रमेंट कि मैंने किस तरीके से मेज़रमेंट को लगाया हुआ है। इस तरीके से मैंने हिप की लेंथ लगा ली है। अब हमें लगाना है हिप की विड्थ, या आप उसे हिप राउंड भी बोलते हैं। तो हिप राउंड जो मेरा है वो 38 इंच आ रहा है। तो 38 का जो चौथा भाग है फ्रेंड्स वो हमारा हो जाएगा 9.5 इंच। और जैसे मैंने कमर और चेस्ट में 2 इंच मार्जिन ऐड किया है, ऐसे ही हम यहाँ पर भी 2 इंच मार्जिन ऐड कर लेंगे। तो हिप मेरा है 9.5 इंच और 9.5 पे मैं नौ इंच में 2 इंच मिलाती हूँ, तो ये मेरा होता है 11.5 इंच, जहाँ तक हमने कपड़े को 4 फोल्ड में लिया था। तो ये पूरा एंड तक मेरा आ रहा है। तो इस तरीके से मैं पूरा एंड तक यहाँ पर एक निशान लगा लूँगी। अब आपको क्या करना है फ्रेंड्स, ये तो आपका कंप्लीट मेज़रमेंट हो गया है। अब आप क्या करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ तक मैंने मेजरमेंट लगा लिया है। अब हमें क्या करना है फ्रेंड, जो हमारा चेस्ट की ये जो जहाँ पर चेस्ट की लाइन हमारी ख़त्म हुई है, इस चेस्ट की लाइन को हमें इस वेस्ट की लाइन से मिला देना है। तो यदि आपके पास इस तरीके का राउंड वाला स्केल है तो आप उस राउंड स्केल की हेल्प से आप इसको इस तरीके से मिला सकते हैं। और यदि आपके पास ये स्केल नहीं है तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप सिंपली इसको इंची टेप या सिंपल स्केल की हेल्प से इस तरीके से इसको ज्वाइन कर दीजिए। मैंने यहाँ पे इंची टेप की हेल्प से इसको ज्वाइन किया, आप भी इस तरीके से। अब जो वेस्ट वाला जो पोर्शन है उसे हमें ये हिप वाले पोर्शन से मिला देना, इस तरीके से आपको इसको मिला देना है। ये मैंने यहाँ पर चेस्ट को वेस्ट से और वेस्ट को हिप से मिला दिया। अब आपको क्या करना है, जितनी भी आपको यहाँ नीचे लंबाई रखनी है उसको आपको बिल्कुल स्ट्रेट रखना है। स्ट्रेट रखना है मतलब फ्रेंड्स आपको इसको बिल्कुल सीधा ही रखना है, आपको इसमें कुछ भी बढ़ाना नहीं है, क्योंकि अगर यदि आप यहाँ बढ़ाएंगे तो जब आप अपनी चाक बनाएंगे, स्लिट बनाएंगे, आपको वो बनाने में बहुत प्रॉब्लम होगी मोड़ने में, इसलिए आप इसको इस तरीके से सीधा रखें। अब हम चलते हैं फ्रेंड्स गले की साइड। अब हम फ्रेंड्स चलते हैं गले की ओर। तो गले की साइड आपको क्या करना है, सबसे आप पहले आपको लेनी है गले की चौड़ाई। तो हमारा जो बंद भाग है ये फ्रेंड, जहाँ से हमने लंबाई को मेजर किया था वहाँ से हम गले की चौड़ाई लेंगे। जनरली अगर आप थर्टी, जो आपका जो सीना है, चेस्ट है, वो थर्टी सिक्स है, थर्टी सिक्स है या थर्टी एट या थर्टी फोर है, तो आपको पौने तीन इंच से ज़्यादा गले की चौड़ाई नहीं रखनी है। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पर मैं बोट नेक बना रही हूँ, तो मैं बोट नेक में जो लंबाई है मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि मैं बहुत कम रखूँगी, इसलिए मुझे यहाँ पर चौड़ाई थोड़ी सी बढ़ानी पड़ेगी, नहीं तो गला बहुत छोटा हो जाएगा और वो फिर पहनने में प्रॉब्लम करेगा। तो मैं यहाँ पर जो गले की चौड़ाई है वो यहाँ पर मैं पौने चार इंच लेने वाली हूँ।
इसलिए इस तरीके से मैंने पौने चार इंच पर एक निशान लगा दिया है। यहाँ से मैंने इस यहाँ पर पौने चार रख के और इस तरह से मैं एक चौक का मार्क लगा दूँगी। ये देखिए यहाँ पर मैंने, आप पौने चार या चार इंच ले सकते हैं, आप पौने चार या चार इंच यहाँ पर ले सकते हैं बूट नेक में, इससे ज़्यादा आप ना लें, नहीं तो आपका गला बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। अब इसकी जो लंबाई है वो मुझे बहुत कम ही रखनी है, माइनर रखनी है, और ये बोट नेक इसलिए आगे और पीछे दोनों से इक्वल ही लेंथ रहेगी। तो मैं यहाँ पर जो लेंथ है साढ़े तीन इंच ले रही हूँ, आधा इंच मेरा फोल्डिंग में चला जाएगा और तीन इंच मेरी फिक्स बन के तैयार। तो इस तरीके से मैंने साढ़े तीन इंच पर एक इसके इंची टेप की हेल्प से लाइन खींच ली है। अब इस बॉक्स को मैं इस तरीके से नीचे से मिलाती हुई एक बॉक्स बना लूँगी। इस लाइन को मैं इस तरीके से मिलाती हुई एक बॉक्स बना लूँगी। ये मेरे दोनों बॉक्स बन के तैयार हो गए फ्रेंड्स। अब हमें क्या करना है फ्रेंड्स, जो हमारी आर्म होल वाला पार्ट है वहाँ पे हमें राउंड देना है। तो राउंड देने के लिए मैं क्या करूँगी, हमारा फ्रेंड्स जो पीछे वाला एरिया होता है, हमारा जो पीछे वाला पोर्शन होता है कंधे वाला, वो थोड़ा सा बाहर को रहता है, और जो हमारा अंदर वाला आगे वाला पोर्शन रहता है वो हमारा थोड़ा अंदर साइड को रहता है। तो यहाँ पर हमें दो राउंड के निशान लगाने हैं, आगे और पीछे के अलग अलग। तो जो पीछे वाला पोर्शन है वो हम थोड़ा सा ज़्यादा राउंड लेंगे, मतलब कि यहाँ जो पीछे वाला राउंड है वहाँ पर मैं डेढ़ इंच का नाप लगाऊंगी। डेढ़ इंच की गोलाई लगाने के लिए मुझे क्या करना है, जो ये वाली लाइन गई है और ये वाली लाइन, चेस्ट वाली लाइन और आर्म होल वाली, उस जो सेंटर पॉइंट पर मिलती है उस पॉइंट पर मुझे इंची टेप को ऐसा डेढ़ इंच रख के और एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है। इस तरीके से मैंने इसको इंची टेप को इस तरीके से रख के और ये डेढ़ इंच पर एक लाइन ड्रॉ कर ली है। अब हमें क्या करना है फ्रेंड्स, इस तरीके से हम इसको यहाँ से ऐसे मिलाते हुए राउंड शेप दे देंगे। और यदि आपसे इस तरीके से राउंड शेप देते नहीं बनता है तो मार्केट में आपको कोई भी कर्व स्केल मिल जाएंगे राउंड देने वाले, फ्रेंच कर्व स्केल, आप उन्हें ले सकते हैं। यदि आप मार्केट से ख़रीदना नहीं चाहते हैं कर्व स्केल तो आप इस तरीके से सीडी का यूज़ करके राउंड दे सकते हैं। मैंने टूल्स वाली video में आपसे कहा था कि मैं आपको जब भी कुर्ती की कटिंग करूंगी तो इस तरीके से सीडी का उपयोग करके दिखाऊंगी, तो आज मैं आपको इसका उपयोग करके दिखाने वाली हूँ। यदि अभी तक आपने मेरा मसी टूल्स वाला video नहीं देखा है तो मैं उसका भी लिंक आपको ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप वहाँ जाकर उस video को देख सकते हैं। वो, वो video आपके लिए बहुत यूज़फुल होगी। अब आपने जहाँ पर ये डेढ़ इंच का मार्क लगाया है फ्रेंड्स, वहाँ पर आपको सीडी को इस तरीके से रखना है और इस तरीके से सीडी को रखते हुए आप जहाँ जहाँ सीडी का राउंड आ रहा है फ्रेंड, इस तरीके से आप उस राउंड को मिला दीजिए। अब हमारा ये जो डेढ़ इंच वाला एरिया है वो लग चुका है फ्रेंड्स, ये हमारा बाहर वाला पार्ट हो गया। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, जो हमारा फ्रंट है, जो आगे मैंने बताया जैसे कि, कि आगे वाला जो हमारा हिस्सा होता है वो थोड़ा अंदर का होता है, तो वहाँ पर हमें फ्रेंड्स एक इंच का मार्क लगाना है। मगर इस एक इंच को मार्क लगाने से पहले आपको क्या करना है, जो हमने यहाँ पर ये हमारा आर्मोल का पार्ट आ रहा है फ्रेंड्स, यहाँ से आपको आधा इंच लंबाई को आगे की तरफ बढ़ाना है, मतलब अंदर की टाइप, अंदर की साइड को इस तरीके से ये मैंने ये देखिए आधा इंच मैंने ये लाइन बढ़ा ली है। और इस आधा इंच को आपको इस कॉर्नर से बिल्कुल सटा के, मतलब बिल्कुल मिलाते हुए, यहाँ से जो इंची टेप है वो कंधे के कॉर्नर पे ही होना चाहिए, क्योंकि अगर आप यहाँ पे यहाँ पर भी चौड़ाई बढ़ा देंगे तो हमारे आगे पीछे के जो कंधे हैं वो कम ज़्यादा हो जाएंगे, तो फिर सिलने में प्रॉब्लम होगी। तो आप इस तरीके से इसको कोने से मिलाते हुए इस तरीके से एक निशान और लगा लीजिए। अब हमने जो बाहर जो स्केल वाली लाइन लगाई है वहाँ से हम इस तरीके से एक इंच आपको ये जो डेढ़ इंच की लाइन रखी हुई है आपने वहीं पर देखना है। जो डेढ़ इंच की लाइन है उसी पर हमें एक एक इंच का निशान लगाना है और इस तरीके से जो बाहर जो हमने लाइन ड्रॉ की है उससे हम इस तरीके से, आप वहीं फिर से सीढ़ी का उपयोग कर लीजिए, उससे हम इस तरीके से मिलाते हुए ये एक आर्म गोलाई और लगा लेंगे। इस तरीके से मैंने ये दूसरी गोलाई भी लगा ली है। इस तरीके से हमने आगे पीछे के लिए डेढ़ इंच और आगे के लिए एक इंच की दोनों गोलाई लगा ली है। अब हमें क्या करना है, जो हमारा गला है वहाँ भी हमें यही करना है कि गले की जो लंबाई चौड़ाई का जो सेंटर पॉइंट है वहाँ से हमें इंची टेप को इस तरीके से रखना है और एक इंच पे इस तरीके से लाइन को ड्रॉ करना है और इस एक इंच को मिलाते हुए हमें एक राउंड शेप दे देना है। अब हम करेंगे फ्रेंड्स इसकी कटिंग। तो कटिंग के लिए आपको फ्रेंड्स क्या करना है, सबसे पहले तो आप जो हमारी ये लाइन का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक गया है इसको हम इस तरीके से यहाँ से कट कर देंगे। इस तरीके से आप इसको कट कर दीजिए। अब यहाँ से हम ये नेक का राउंड कट करेंगे, क्योंकि हमारा जो नेक है वो आगे पीछे का सेम है, इसलिए हम दोनों को साथ में कट कर रहे हैं। यदि ये हमारे सेम नहीं होते तो हम इन्हें बाद में अलग अलग करके कट करते। अब हमें क्या करना है फ्रेंड, मैंने ये नेक काट लिया है। अब मुझे जो मैंने दो डेढ़ इंच वाली गोलाई लगाई थी, मतलब ये जो बाहर वाली गोलाई, सबसे पहले हम इसको कट करेंगे। इस तरीके से हमने इसको कट कर दिया है। अब आपको जैसे जैसे मैंने ये चौक का मार्क लगाया हुआ है, आप वहाँ से इस तरीके से इसको कट करते जाइए। अब आपको ये जो सीधा वाला एरिया है इसको बिल्कुल सीधा कट कर, इस तरीके से मैंने कुर्ती को कट कर लिया है। अब आपको क्या करना है फ्रेंड्स, हमें जो ये कुर्ती का जो नीचे वाला एरिया ये देखिए इस तरीके से पैक है, तो आप इसको इस तरीके से ओपन कीजिए, धीरे से आराम से एक सा ओपन कीजिए, ऐसा ना हो कि कुर्ती का ये जो हिस्सा है वो आगे पीछे बड़ा छोटा हो जाए। ये इस तरीके से एक सा फैलाने के बाद आप इसको इस तरीके से नीचे से ओपन कर दीजिए। ये मैंने दोनों हिस्से को ओपन कर लिया है। अब हमें क्या करना है फ्रेंड्स, जो हमारा एक हिस्सा है हम इसको इस तरीके से अलग कर देंगे क्योंकि ये हमारा बैक पार्ट है। अब हम फ्रंट पार्ट के लिए इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद हमें क्या करना है फ्रेंड्स, हमारा जो एक इंच वाला राउंड था ना उसको हमें क्या करना है, कट करना है। जहाँ से हमने इसको राउंड शेप दिया था वहाँ से हम इसको इस तरीके से हल्का हल्का निकाल इस तरीके से दे देंगे। यहाँ भी कॉर्नर पे मुझे पूरे कॉर्नर तक नहीं जाना है, थोड़ी देर पहले इसको मुझे इस तरीके से इनफ कर देना है। तो इस तरीके से ये हमारा फ्रंट पार्ट है और ये हमारा बैक पार्ट है। ये देखिए मैंने यहाँ पे दोनों ही जो गले हैं वो सेम लिए हुए हैं। यदि आप गले अलग अलग लें तो आप पहले जो छोटा वाला गला है उसे कट करके आप इसे हटा दीजिए और फिर आप बड़े वाले गले की कटिंग कीजिए। तो इस तरीके से हमारे बैक और फ्रंट दोनों पार्ट की कटिंग जो है वो हमने कर ली है। तो इस तरीके से आज हमने SimpleKurti की कटिंग सीखी है। आज का video आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और यदि आपको video से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो वो भी आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। आज का video पसंद आए तो video कीजिए लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग कुर्ती को ईजी तरीके से काटना सीख सकें। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।